सुकन्या समृद्धि योजना है बेटियों के भविष्य के लिए बेहतर निवेश। 10 साल से कम उम्र की बच्ची के लिए उच्च शिक्षा और शादी के लिए बचत करने के लिहाज से केंद्र सरकार ने की गई सुकन्या समृद्धि योजना एक बहुत ही अच्छा ऑप्शन है। इस स्कीम के साथ आपको इनकम टैक्स सेक्शन एटी सी में टैक्स में छूट मिलेगी। तो देखते हैं कैसे खुलवाना है एसएसवाई में अकाउंट। बच्ची के जन्म होने से 10 साल के अंदर आप sukanya samriddhi yojana में अकाउंट खुलवा सकते हैं। पोस्ट ऑफिस में या कोई भी सरकारी बैंक में या काफ़ी प्राइवेट बैंक्स में भी अकाउंट खुलता है। पहले इसमें मिनिमम थाउजेंड रुपीज़ पे करना था, बट अभी नए अपडेट के हिसाब से आपको साल में कम से कम ढाई सौ रुपया पेड करना है और मैक्सिमम आप डेढ़ लाख तक पेड कर सकते हो सुकन्या समृद्धि अकाउंट में। कब तक चलाना होगा एसएसवाई अकाउंट? तो एसएसवाई अकाउंट गर्ल चाइल्ड 21 साल के होने या 18 साल की उम्र के बाद उसकी शादी होने तक आप ये अकाउंट चला सकते हैं। और ये अकाउंट का उपयोग क्या है? ताकि 18 साल की उम्र तक एक मीन्स खाता ये अकाउंट मैच्योर्ड होने के पहले और बेबी के 18 साल होने के बाद आपको अगर उच्च शिक्षा के लिए, हायर एजुकेशन के लिए कुछ पैसे की ज़रूरत पड़ती है तो 50% अमाउंट आप इस अकाउंट में से निकाल सकते हैं फॉर हायर एजुकेशन। क्या है खाता खोलने के नियम और उसके लिए ज़रूरी कागजात? तो नियम है कि बेटी के 10 साल होने के पहले ही आपको अकाउंट खुलवाना है और एक बेटी का सिर्फ एक ही एसएसवाई अकाउंट खुलेगा, एक से ज़्यादा अकाउंट नहीं खुलेगा। उसके लिए ज़रूरी कागजात है बेटी के बर्थ सर्टिफिकेट आपको लगेंगे और उनके साथ रिलेटिव के भी पहचान पत्र ज़रूरी है। और मैंने ये भी सुना है दो बेटियों तक ही आप एसएसवाई अकाउंट खुलवा सकते हैं, तीसरी बेटी है तो उनका अकाउंट नहीं खुलेगा। सो, कितनी रकम ज़रूरी है? जैसे मैंने आपको पहले बताया कि कम से कम आपको साल में ढाई सौ रुपया भरना है और मैक्सिमम आप डेढ़ लाख रुपया तक साल में भर सकते हो। अगर अकाउंट में आप रकम नहीं जमा कर पाए तो आपको फिफ्टी रुपीज़ सालाना पेनल्टी चार्ज लगेंगी और आपने पेनल्टी भी नहीं चुकाई तो आपका जो एसएसवाई अकाउंट है वो सेविंग अकाउंट में जैसा बिहेव करेगा और सेविंग अकाउंट के लिए जो इंटरेस्ट रेट मिलता है वही इस अकाउंट को भी इंटरेस्ट रेट मिलेगा। खाते में रकम कैसे जमा करवानी है तो आप इसमें कैश से भर सकते हो, चेक से भर सकते हो, डिमांड ड्राफ्ट कर सकते हो, ऑनलाइन ट्रांसफ़र कर सकते हो, अकाउंट में डायरेक्ट ऑनलाइन ट्रांसफ़र भी कर सकते हो। और सबसे ज़रूरी, अकाउंट मैच्योर कब होगा? जब आप अकाउंट खोलते हैं उससे 21 साल पूरा होने के बाद ये एसएसवाई अकाउंट मैच्योर होगा और गर्ल चाइल्ड की शादी होने के बाद अकाउंट मैच्योर हो जाएगा।
फॉर एग्जाम्पल नौ साल की बच्ची के मामले में चौबीस, जब वह चौबीस साल की हो जाएगी तब तक रकम जमा कराई जा सकती है, यानी कि पंद्रह साल तक आपको पैसे जमाने जमा करने हैं और बच्ची के चौबीस से तीस साल के होने तक एक एस एस वाई खाता मैच्योर हो जाएगा और उसमें जमा रकम पर आपको ब्याज भी मिलता रहेगा। और ये सब डिटेल्स है हिस्ट्री। ये स्कीम 2014 में शुरू हुई थी और तब रेट ऑफ इंटरेस्ट 9.1 था। उसके बाद का अब तक का रेट ऑफ इंटरेस्ट यहाँ दिया गया है और करंट साल का रेट ऑफ इंटरेस्ट है 8.5% पर ईयर। और यही है सुकन्या समृद्धि योजना स्कीम। इसमें आपको ही पैसे भरने हैं, आपके पैसे पे ही बैंक इंटरेस्ट देगी, गवर्नमेंट या सेंट्रल गवर्नमेंट, इसमें कोई भी एडिशनल पैसा आपको नहीं देने वाला। कुछ रूमर्स चल रहे हैं कि आपको छः लाख रुपया मिलेगा, कुछ मिलेगा, ऐसे कुछ नहीं है। आप जितना पैसा ज़्यादा भरोगे उतना ज़्यादा पैसा आपको मिलेगा। बस इतना है कि रेट ऑफ इंटरेस्ट इसका सबसे ज़्यादा है और यही बेस्ट है निवेश के लिए। होप मैंने सब कुछ कवर किया है और फिर भी आपको कुछ डाउट है तो कमेंट बॉक्स में आप मुझे पूछ सकते हो। और अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा है तो प्लीज़ मेरा चैनल सब्सक्राइब करो और प्लीज़ बेल आइकॉन पे क्लिक करो ताकि नेक्स्ट अपडेट आपको मिलते रहे। Thanks for watching.